Hello and welcome to our YouTube channel Omega classes. दोस्तों, क्लास ट्वेल्थ का एक चैप्टर जो kinetic theory of gases and radiation, उसका हम numericals देख रहे थे और बीच में छूट गया था, है ना। हमने क्वेश्चन नंबर 21 तक numerical इसके सॉल्व किए थे, पार्ट वन और पार्ट टू अपलोडेड है ऑलरेडी। आज हम स्टार्ट करेंगे पार्ट नंबर थ्री और आज हम लेंगे क्वेश्चन नंबर 22 एंड 23। दो ही क्वेश्चन लेंगे लेकिन थोरो लेंगे एकदम, क्योंकि क्या है इसमें जो मल्टीप्लिकेशन वगैरह है ना वो बड़े बड़े और आपको मल्टीप्लिकेशन भी मैं करके बताऊंगा, ठीक है। तो आराम से करेंगे दो एग्जांपल 22 और 23। तो चलिए क्वेश्चन नंबर 22 मैं पढ़ता हूँ, आपके स्क्रीन पे है, ठीक है। तो compare the rate of emission of heat by a black body maintained at 727 degree Celsius and at 227 degree Celsius. If the black bodies are surrounded by an enclosure, ठीक है, at 27 degree Celsius, what would be the ratio of their rate of loss of heat? अभी rate of loss of heat का रेशियो निकालना है, है ना। दो ब्लैक बॉडी है, एक का टेम्परेचर दिया है, दूसरे का दिया है, और एंक्लोजर मतलब सराउंडिंग जिसमें वो एंक्लोज करे हुए हैं उनका भी उन्होंने टेम्परेचर दे रखा है। तो क्या-क्या चीज़ें दे के रखी है, क्या निकालना है वो देखते हैं, ठीक है। पहली ब्लैक बॉडी जो है उसका टेम्परेचर उन्होंने दे के रखा है, उसको बोल लेते हैं टी वन, और उसकी वैल्यू क्या दी है उन्होंने, seven two seven degree Celsius, seven two seven degree Celsius. अभी थर्मोडायनामिक्स हो, kinetic theory of gases हो, उसमें टेम्परेचर दिया होगा डिग्री सेल्सियस में, तो याद रखना degree Celsius is a practical unit, है ना। उसको हमें एसआई में कन्वर्ट करना है। एसआई यूनिट क्या होता है, केल्विन, और केल्विन में कन्वर्ट करने के लिए क्या करना पड़ता है, ये जो डिग्री सेल्सियस वाला होता है उसके साथ में 273 ऐड करना होता है, ठीक है। तो कितना जाएगा ये 700 300 कितना, 1000 डिग्री केल्विन, या सिर्फ केल्विन लिखते हैं। दूसरी जो है, दूसरी का दिया हुआ है टी टू क्या दिया हुआ है, वो है 227 degree Celsius, 227 degree Celsius, उसको करेंगे 227 plus 273 is equal to, इसको 300 200 कितना, 500 केल्विन, ठीक है। ये दो टेम्परेचर हमने लिख लिए। उसके बाद में सराउंडिंग का टेम्परेचर, अभी सराउंडिंग का टेम्परेचर जो है उसको डिनोट किया जाता है टी जीरो से, ठीक है। टी जीरो दे के रखा है 27 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। उसको कन्वर्ट करेंगे 27 प्लस 273 कितना, 300 केल्विन। उन्होंने अभी निकालने को बोला है हमको कि रेट ऑफ हीट लॉस, है ना। तो रेट ऑफ हीट लॉस अगर आप इसमें जाओगे, जो स्टीफन्स लॉ है उसमें बताया कि रेट ऑफ हीट लॉस क्या होता है, ठीक है। तो रेट ऑफ हीट लॉस होता है heat loss per unit time, ठीक है। और अच्छे से लिखेंगे तो amount of heat loss per unit time with respect to time.
और इसका डायरेक्ट फॉर्मूला है, इसका डायरेक्ट फॉर्मूला है क्या, sigma A T raise to four. अगर सराउंडिंग का टेम्परेचर नहीं है हमारे पास, लेकिन यहाँ पे सराउंडिंग का टेम्परेचर है, क्या है, टी माइनस टी जीरो, और दोनों का रेस टू क्या आएगा, फोर आएगा, और ये वाला किस्सा ब्रैकेट में। ये फॉर्मूला है, ये क्या है, रेट ऑफ हीट लॉस का फॉर्मूला है जो आपको ध्यान में रखना पड़ेगा, ठीक है। सिग्मा होता है स्टीफन्स कांस्टेंट, ए होता है एरिया, टी होता है बॉडी का, ब्लैक बॉडी का टेम्परेचर, और टी जीरो होता है सराउंडिंग का टेम्परेचर या फिर एनक्लोजर का टेम्परेचर। तो पहले की पहली जो बॉडी है उसके लिए वन लिखेंगे, यहाँ पे वन, क्योंकि सिग्मा तो कांस्टेंट है, दोनों बॉडी के लिए कांस्टेंट ही होगा। अभी एरिया का क्या, एरिया के बारे में यहाँ पे मेंशन नहीं किया है, ठीक है, तो हमें एज्यूम करना पड़ेगा कि दोनों बॉडीज का एरिया क्या है, सेम है। एरिया क्या है, सेम है, नहीं तो कुछ है नहीं, एरिया का इंफॉर्मेशन है नहीं, तो ये एजम्पशन हमको बनाना पड़ेगा कि एरिया सेम होगा, ठीक है। अज्यूम यहाँ पे लिखेंगे कि एरिया सेम है और मल्टीप्लिकेशन वगैरह भी हम यहाँ पे करेंगे, ठीक है। दूसरे के लिए क्या होगा, D T D Q by D T of two is equal to sigma A as it is, T two का raise to four minus T zero का रेस टू फोर। अभी इनके क्या निकालना है, रेशो निकालना है। तो रेशो कैसे, ए बाय बी, ठीक है। तो इसको D Q by D T of one, D Q by D T of two. अभी ये क्या है, rate of heat loss of first body upon rate of heat loss of second body. अभी डिवीजन करेंगे तो देखो क्या होगा, ए बाय ए, ठीक है, sigma sigma cut, A A cut, तो क्या बचेगा, T one raise to four minus T zero raise to four upon T two raise to four minus T zero raise to four. ये आ गया। चलो वैल्यू डाल दो फिर इसमें, वैल्यू कैसे डालते हैं, चलो टी वन कितना है, हज़ार रेस टू फोर, अभी देखो बनाते हैं अच्छे से लिखते हैं, हज़ार रेस टू फोर माइनस तीन सौ रेस टू फोर अपॉन पाँच सौ रेस टू फोर माइनस तीन सौ रेस टू फोर। अभी यहाँ पे गलती मत करना, हज़ार माइनस तीन सौ कर दोगे नीचे पाँच सौ माइनस तीन सौ वैसा नहीं करेगा, ठीक है, सेपरेट सेपरेट पावर है, ठीक है। तो चलो क्या बनेगा, देखो हज़ार मतलब क्या, टेन रेस टू थ्री। अभी यहाँ पे लॉज ऑफ इंडाइसेस काम में आएंगे, टेन रेस टू थ्री का फोर, देखो हज़ार का क्या है, हज़ार मतलब टेन रेस टू थ्री और उसका फोर। ये लॉज ऑफ इंडाइसेस क्या बोलता है, पावर का अगर पावर रहा तो पावर में मल्टीप्लिकेशन, तो ये क्या आएगा ten raise to twelve minus same इसी तरीके से थ्री इंटू हंड्रेड है ना, तो हंड्रेड रेस टू फोर अगर करेंगे, हंड्रेड मतलब क्या, दस का स्क्वायर, उसका फोर क्या हो जाएगा टेन रेस टू एट, और तीन का fourth, three into three nine, nine into three twenty seven, into three eighty one, ठीक है, तो वो हो जाएगा eighty one into ten raise to eight, तीन का एटी वन और ये सौ है ना, तीन सौ, सौ का चौथा मतलब एट।
नीचे भी वैसे ही, पाँच का कितना होता है six twenty five into ten raise to eight minus ये same eighty one into ten raise to eight. देखो नीचे ten raise to eight power common निकाल सकते हैं, ऊपर ten raise to eight already है, तो अभी इसको भी अपन क्या करते हैं टेन रेस टू एट में लिखते हैं। कैसे, इसको ऐसा लिख दूं मैं ten raise to four into ten raise to eight minus eighty one into ten raise to eight upon six twenty five minus eighty one common क्या निकाला, टेन रेस टू एट मैंने कॉमन निकाल लिया। यहाँ तक ठीक है। चलो इसको सॉल्व करेंगे। टेन रेस टू फोर मतलब क्या, दस हज़ार, दस हज़ार माइनस एटी वन, बाहर कॉमन निकला टेन रेस टू एट, और नीचे एज इट इज़ इसको ऐसे ही लिखता हूँ मैं six twenty five minus eighty one into ten raise to eight. अब ये ten raise to eight ten raise to eight क्या हो जाएगा, कैंसल। हज़ार में से एटी वन गए, सॉरी दस हज़ार में से एटी वन गए, कितने होंगे बताओ। <clears throat> चलो साइड में करता हूँ तुम्हारे लिए वापस, माइनस एटी वन, दस में से एक गया नौ, है ना, नौ में से आठ गया एक, ये नौ और एक क्या बचेगा नौ, ठीक है। तो ऊपर हो गया नौ हज़ार नौ सौ उन्नीस, टेन रेस टू एट तो कैंसिल है, ठीक है। नीचे six twenty five minus eighty one, पाँच में से एक गया चार, बारह में से आठ गए चार, और ये छः का ही उधर गया था एक पाँच, ठीक है। इतना बचता है क्योंकि ten raise to eight ten raise to eight तो क्या है, कैंसिल है। अभी देखो ये दिखने में कैसा है, बड़ा लंबा है, है ना, तो डिवीजन तो मुश्किल जाएगा। मल्टीप्लिकेशन के लिए क्या करना पड़ेगा, तो सिंपल देखो मैं क्या करता हूँ, ऊपर नीचे दोनों को सौ से डिवाइड कर देता हूँ। अभी सौ से क्यों करना पड़ता है वो भी बताता हूँ, पहले कर देता हूँ। तो क्या हो जाएगा नाइन्टी नाइन पॉइंट वन नाइन ऊपर सौ से डिवाइड कर रहा हूँ और नीचे हो जाएगा फाइव पॉइंट फोर फोर। अभी ऐसा क्यों किया, क्योंकि मैं फाइव पॉइंट फोर फोर का रेसिप्रोकल निकाल सकता हूँ। रेसिप्रोकल निकालने के लिए क्या करेंगे, रेसिप्रोकल के टेबल में जाएंगे, लॉग टेबल है ये, लॉग बुक है मेरे पास, है ना, लॉग बुक में जाएंगे, reciprocal of four figures number बोल के एक पेज आएगा, वहाँ पे सबसे पहले फाइव पॉइंट फोर ढूंढेंगे पहले इसमें, ठीक है। यहाँ पे दिखेगा नहीं आपको, मैं ढूंढता हूँ। फाइव पॉइंट फोर जो है डायरेक्ट लास्ट में, तो फाइव पॉइंट फोर मिल गया, उसके आगे कितना जाना है फोर, तो यहाँ पे वन टू थ्री फोर लिखा होता है रो में, तो फोर से नीचे आएंगे, क्यों, ये वाला फोर, तो ये वाले फोर से नीचे और ये फाइव पॉइंट फोर से इधर जाएंगे, कितना आ रहा है वो zero point one eight three eight. तो क्या हो जाएगा सिंपल ninety nine point one nine into ये फाइव पॉइंट फोर फोर का रेसिप्रोकल, देखो इसको मैं ऐसा लिखता हूँ ninety nine point one nine into one upon five point four four चलता है, है ना। तो फाइव पॉइंट फोर फोर का रेसिप्रोकल कितना है zero point one eight three eight, zero point one eight three eight. अभी क्या करना रहेगा, अभी हमको मल्टीप्लिकेशन करना रहेगा, ठीक है। तो चलिए मल्टीप्लिकेशन भी मैं यहीं पे करता हूँ, कहाँ पे गया, ये थोड़ा रब करता हूँ मैं, मल्टीप्लिकेशन करना है अपने को इधर, है ना। तो देखिए क्या है, ये वन एट थ्री एट में ऊपर लिखता हूँ इंटू ये नाइन नाइन वन नाइन नीचे लिखता हूँ। क्यों? क्योंकि नीचे से हम मल्टीप्लाई करते हैं ना तो नाइन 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 थ्री बार है, तो सबका मल्टीप्लिकेशन सेम आएगा, ठीक है। तो चलिए नाइन एट ज़ा सेवेंटी टू का सेवन, ट्वेंटी सेवन और सेवन थर्टी फोर का फोर थ्री, सेवेंटी टू और थ्री, पचहत्तर का पाँच, इधर सेवन, नाइन वन जा नाइन और सेवन सिक्सटीन, ये बाकी कट, ठीक है। अभी किसकी बारी? वन की बारी, तो वन की बारी तो पहले जीरो, क्या हो जाएगा सिंपल एट थ्री एट वन। अभी नाइन की बारी तो पहले कितने जीरो? दो जीरो। अभी वापस फिर से करने की ज़रूरत है क्या? तो बिल्कुल नहीं। क्यों? क्योंकि ये नाइन से तो अपन ने पहले कर दिया है, ये नाइन से करेंगे तो भी उतना ही आएगा। तो ये ऊपर का ही कॉपी पेस्ट करो, फोर ओ सॉरी टू फोर फाइव सिक्स वन, ख़त्म बात, है ना। और अभी इधर आएंगे तो अभी कितने जीरो? तीन जीरो। अभी वापस सेम क्या, टू फोर फाइव सिक्स वन, इन सबको क्या करना होता है, ऐड करना होता है। और ये जो मल्टीप्लिकेशन है ना, ये आपको रब पेज पे करने की ज़रूरत नहीं है। जब आप सॉल्व करोगे, मान लो ये वाला एग्जाम्पल आपको आ गया, ठीक है, तो इसको साइड में सॉल्व, मतलब अपन क्या करते हैं आंसर शीट में लास्ट वाला पेज को रब पेज बोल देते हैं, वो ठीक है। लेकिन कोई कोई numerical में क्या होता है ना कि ये मल्टीप्लिकेशन आपको करके दिखाना पड़ेगा कि इस तरह से हमने मल्टीप्लिकेशन किया है, इसका आंसर अपन डायरेक्ट नहीं लिख सकते, तो साइड में करना है, उसी पेज पे साइड पे करना, ठीक है। तो ये टू आठ चार बारह का दो एक, पाँच तीन आठ दो दस एक ग्यारह का एक, ऊपर एक, छः आठ चौदह चार कितने अठारह बीस इक्कीस का एक, ऊपर दो, चार दो छः पाँच कितने ग्यारह, ग्यारह और दो तेरह का तीन, ऊपर एक, छः पाँच ग्यारह और एक बारह, एक, छः और दो आठ एक। अभी देखो एक दो तीन चार, एक दो कितना टोटल छः, तो छः अगर इधर आ जाओ, एक दो तीन चार पाँच छः, तो एटीन पॉइंट ट्वेंटी थ्री, ये वाला उसी पेज पे होना, तो फाइनली आंसर कितना जाएगा वन एट पॉइंट टू थ्री। तो ये आ जाएगा रेशो। एक बार आंसर कंपेयर कर लेते हैं, सही है, ठीक है, एटीन पॉइंट ट्वेंटी थ्री। अभी रेशो बोला है तो उसको एटीन पॉइंट ट्वेंटी थ्री नहीं लिखेंगे, नीचे कुछ नहीं, मतलब क्या होगा वो is equal to eighteen point twenty three is to one, ratio के टर्म में लिखना है ना, इसकी वजह से। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू। उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा। अभी लेते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री। चलिए तो चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री लेते हैं, आपके स्क्रीन पे है। Earth mean temperature can be assumed to be two eighty kelvin. Earth का मीन टेम्परेचर दिया है टी कितना है, 280 केल्विन। तो इसको कुछ वापस कन्वर्ट करने की ज़रूरत है नहीं, ऑलरेडी केल्विन में है, ठीक है। Next, how will the curve of black body radiation look like for this temperature, ठीक है, बाद में बताता हूँ, ठीक है। Find out lambda max, lambda max ढूंढना है कितना है, ठीक है। In which part of the electromagnetic spectrum does this value lie. Electromagnetic spectrum class 11th में आपने पढ़ा है, उसमें अलग अलग रीजन होते हैं ना, फ्रीक्वेंसी स्पेक्ट्रम और वेवलेंथ के हिसाब से भी होता है, कोई इंफ्रा इंफ्रारेड रीजन होता है, कोई अल्ट्रा सोनिक होता है, है ना, उस तरीके से। तो बहुत सारे रीजन्स हैं, very high frequency, ultra high frequency, और फ्रीक्वेंसी के हिसाब से वेवलेंथ के भी स्पेक्ट्रम बनते हैं। क्लास 11 का लास्ट चैप्टर है ना, उसमें आपको समझ में आ जाएगा कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम क्या होता है, ठीक है, अलग अलग रीजन होते हैं उसमें। लैम्बडा मैक्स ढूंढने का है, और कुछ दिया है कि नहीं? ओके, इसमें एक चीज़ लगेंगी हमको, वो है वीन्स कांस्टेंट। वीन्स कांस्टेंट की वैल्यू अपने को पता होना चाहिए। वीन्स कांस्टेंट को डिनोट करते हैं बी से। अभी ऐसा है कि ये देंगे नहीं भी देंगे, वो डिपेंड करता है क्वेश्चन पेपर सेटर पे, ठीक है। तो ये इसमें चैप्टर जो है Kinetic theory of gases में बहुत सारे कांस्टेंट है, स्टीफन्स कांस्टेंट है, बाद में वीन्स कांस्टेंट है, यहाँ पे वीन्स कांस्टेंट की जरूरत पड़ेगी हमको, ठीक है। तो वीन्स कांस्टेंट का हमको वैल्यू पता होना चाहिए। मैं आपको वैल्यू बताता हूँ वीन्स कांस्टेंट का, किसी दूसरे numerical में दिया है क्या? हाँ, दे के रखा है, ठीक है। B is equal to 2.897 into ten raise to minus three metre kelvin. ये कहाँ पे दिया है? ये जो क्वेश्चन नंबर 25 है ना आपका, इसी चैप्टर का, उसमें दिया है, तो वहाँ से बी देंगे, क्योंकि बी के बिना ये numerical सॉल्व नहीं होगा। चलो करते हैं फिर से, है ना। तो एकदम सिंपल है, क्या ढूंढना है अपने को? लैम्बडा मैक्स। अगर आपको वीन्स कांस्टेंट और जो स्पेक्ट्रम बनता है, इस तरीके से स्पेक्ट्रम है अपना रेलिक्स वगैरह, इस तरीके से स्पेक्ट्रम है ना आपके बुक में, ये पता होगा आपको, तो उसी चैप्टर पे, उसी पार्ट पे ये क्वेश्चन है, ठीक है। ये होता है लैम्बडा मैक्स। इस टाइम इसके रिस्पेक्टिव, इस पे रिस्पेक्टिव में जो वेवलेंथ होगा, नीचे नीचे वेवलेंथ होती है, तो वो रिस्पेक्टिव वेवलेंथ क्या होती है? लैम्बडा मैक्स। तो फॉर्मूला बहुत सिंपल है, क्या? लैम्बडा मैक्स इंटू, मैं फॉर्मूला बताता हूँ, into T is equal to B. Lambda max ढूंढना है अपने को, lambda max is equal to क्या आएगा? बी अपॉन टी। बी की वैल्यू पता होनी चाहिए क्योंकि इस numerical में दी नहीं थी, है ना, मैंने दूसरे numerical से उठाई। 2.897 into ten raise to minus three upon ये कितना है? 280।
अभी फिर से क्या वही रेसिप्रोकल वाला खेल ही खेलना पड़ेगा यहाँ पे, है ना। तो देखो मैं वापस क्या करता हूँ, ऊपर और नीचे दोनों साइड पे मैं हंड्रेड से डिवाइड कर देता हूँ। अभी ऊपर हंड्रेड से डिवाइड करेंगे तो क्या होगा, two point eight nine seven को मैं एज इट इज़ रखता हूँ और हंड्रेड से डिवाइड हो रहा है ऊपर तो ये माइनस पावर और दो से बढ़ जाएंगी, कितना होगा ten raise to minus five upon, और यहाँ पे अगर करेंगे तो कितना मिल जाएगा टू पॉइंट एट, हंड्रेड से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे आप लिख सकते हो कि डिवाइड बाय हंड्रेड, ठीक है। तो देखो two point eight nine seven into इसको ऐसा लिख दूँ वन अपॉन टू पॉइंट एट और ये power ten raise to minus five. अभी क्या one upon two point eight, one upon two point eight का रेसिप्रोकल निकालेंगे, वही उसी में जाना है, सेम टू पॉइंट एट ही ढूंढना है खाली। तो पहले कॉलम में टू पॉइंट एट ढूंढेंगे, यहाँ पे मिला है और उसके आगे कुछ नहीं है तो जीरो में देखेंगे, टू पॉइंट एट का zero, zero point three five seven one, zero point three five seven one, two point eight nine seven into zero point, कहाँ पे गया वापस, zero point three five seven one, three five seven one into ten raise to minus five. अभी इस चैप्टर के लिए, ये numerical के लिए भी जो आप मल्टीप्लिकेशन करेंगे वो साइड बाय साइड ही करेंगे, ठीक है। तो two eight nine seven into three five seven one, three five seven one, सात नौ आठ दो zero seven seven forty nine four sixty three और four sixty seven six seventy two और six seventy eight, seven to ज़ा फोर्टीन, फोर्टीन और सात इक्कीस, डबल जीरो पाँच पाँच तीन, है ना, फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव, थ्री फोर्टी एट का एट, चार चालीस चार, है ना, ऊपर चार, सही है। कुछ गलत लग रहा है वापस करते हैं। देखो ये थर्ड में थोड़ा कंफ्यूज हो गया मैं, दो जीरो निकाल लिए, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव का फाइव ऊपर थ्री, ठीक है, फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव का और ये थ्री कितना फोर्टी एट का एट ऊपर फोर, फाइव एट ज़ा फोर्टी और ये चार फोर्टी फोर, तो ये चार इधर ये चार इधर, सही है, ठीक है। फाइव टू ज़ा टेन और चार फोर्टीन, ये वापस तीन जीरो, ट्वेंटी वन का वन टू, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन और टू, ट्वेंटी नाइन का नाइन टू, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर और दो छब्बीस, दो थ्री टू ज़ा सिक्स और दो आठ।
लंबा ही है, ठीक है। सात नौ नौ अठारह का आठ, ऊपर एक, पाँच एक छः, छः सात तेरह, तेरह और आठ कितने इक्कीस, इक्कीस का एक ऊपर दो, दो और एक तीन, तीन आठ कितना ग्यारह, ग्यारह आठ उन्नीस, उन्नीस दो इक्कीस का एक ऊपर दो, दो एक एक तीन, तीन चार कितना सात, नौ सोलह का छः ऊपर एक, दो एक तीन, तीन चार सात, सात छः कितना सात छः तेरह का तीन और आठ दस, ठीक है। चलिए यहाँ पे कितना है एक दो तीन और ये चार सात, एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो बराबर आ गया। तो फाइनल आंसर लिखूंगा मैं वन पॉइंट जीरो थ्री सिक्स, बस इतना ही, ठीक है, into ten raise to minus five. ये टेन रेस टू माइनस फाइव को भूलना नहीं है, ठीक है। क्या आया था सही है, दो एक तीन, तीन चार कितना सात नौ सोलह, सही है, ठीक है। तो ये वाला आंसर आ गया हमारा फाइनल। और क्या है लैम्बडा मैक्स, लैम्बडा मैक्स क्या है वेवलेंथ, किसमें मीटर में, ठीक है। तो ये लैम्बडा मैक्स तो हमने ढूंढ लिया, सही है क्या आंसर एक बार कंफर्म कर लेते हैं, सही है वन पॉइंट जीरो थ्री फाइव है, अपना कितना आया वन पॉइंट जीरो थ्री सिक्स आया है, चलेगा, कोई इतना है नहीं क्योंकि डेसिमल के बाद कितना डिजिट, कितने डिजिट पे चेंज हो रहा है वो थर्ड डिजिट पे, तो चलेगा, पहले दो सेम आने चाहिए, है ना। तो ये आंसर हो गया। उन्होंने पूछा क्या है, how will the curve look like. देखो सिंपल है, टेम्परेचर पे होता है, इधर टेम्परेचर है ना, तो हर एक के लिए ब्लैक बॉडी जितना भी है, ब्लैक बॉडी का स्पेक्ट्रम अगर आप देखोगे तो हर वेवलेंथ के लिए ऐसा ही मिलेगा, ठीक है। लेकिन वेवलेंथ के अनुसार ये जो मैक्सिमम आता है ना, ये इधर या इधर शिफ्ट होते जाता है। तो हम इसको क्या बोलेंगे, जैसा ये वाला स्पेक्ट्रम हमारा दिख रहा था वैसे ही सिमिलर स्पेक्ट्रम दिखेगा हमारा, लेकिन हमको मैक्सिमम किधर मिलेगा, मान लो ऐसा वाला स्पेक्ट्रम हमको मिला, ऐसे वाला ही मिलेगा ब्लैक बॉडी के लिए। खाली ये लैम्बडा मैक्स क्या होगा, मैक्सिमम अपने को कहाँ पे मिलेगी, ये इस वेवलेंथ पे अपने को मैक्सिमम मिलेगा, ठीक है, इंटेंसिटी वगैरह, ठीक है। तो वही बोलेंगे कि the spectrum will look like the same but its maximum value will be, intensity will be at lambda max. तो इस तरह से बता देना, कर्व निकाल लेना और लैम्बडा मैक्स यहाँ पे लिख देना, कितना है ये यहाँ पे one point zero three six into ten raise to minus five लिख देना, ठीक है। और ये जो वेवलेंथ है, अब ये वेवलेंथ की वैल्यू कौन से रेंज में आती है, तो वेवलेंथ की जो ये वैल्यू है वो इंफ्रारेड में आती है, ठीक है। ये कहाँ से पता चलेगा, कौन सा रीजन आता है वो, वो रीजन आपको क्लास इलेवंथ में पता चलेगा। अलग-अलग रीजन है, बहुत सारे रीजन है, फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ के अनुसार हमारा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम बनता है। तो ये वेवलेंथ कौन किस केस में आती है, ये वेवलेंथ आती है इंफ्रारेड रीजन में, ठीक है। तो आज हमने देखे खाली दो numerical, ट्वेंटी टू और ट्वेंटी थ्री, लेकिन बड़े थे जो हमारे मल्टीप्लिकेशन थे वो थोड़े बड़े थे। इसको न्यूमेर इस जो मल्टीप्लिकेशन को है आंसर शीट में लास्ट पेज पे नहीं करना है, उसी पेज पे करना है कि क्योंकि उसको दिखना चाहिए कि तुमने कैलकुलेशन करा है, है ना, उसी के लिए। तो उम्मीद करता हूँ ये दोनों क्वेश्चन आपको समझ में आ गए होंगे। अभी दो ही बचे हैं, उसको लेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।